नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं the GS platform YouTube channel. तो देखिए, आज है आपके लिए करंट अफेयर का वीडियो नंबर 61 और इससे पहले मैंने 60 वीडियोस बनाए हैं, अगर आपने उनको नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे इस चैनल the GS platform को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ उस पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं नई वीडियो। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपका है, वर्ल्ड टी ट्वेंटी क्रिकेट दो हज़ार बीस की मेज़बानी कौन करेगा? यानी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट ट्वेंटी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो 2020 में होगा उसकी मेज़बानी कौन करेगा? तो देखिए, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड करेगा। यानी कि मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड कहाँ पे है? ये देखिए है ऑस्ट्रेलिया में। तो कुल मिलाकर इस चीज़ की घोषणा कर दी गई है कि मेलबर्न को ही इस चीज़ की मेज़बानी मिलेगी। तो world T twenty cricket twenty twenty की और मेज़बानी मेलबर्न करेगा, जो कि ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है। तो पहला क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट देखिए, दूसरा प्रश्न है, पीएम मोदी ने खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का उद्घाटन कहाँ किया? खेलो इंडिया स्कूल गेम्स, तो खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का उद्घाटन नई दिल्ली में प्रधानमंत्री ने हाल ही में किया है। तो ये रहा आपका दूसरा प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं, न्यू वर्ल्ड वेल्थ रिपोर्ट, यानी कि विश्व की जो आर्थिक संपदा है, धन है, उसकी एक रिपोर्ट आई है। तो न्यू वर्ल्ड वेल्थ रिपोर्ट के अनुसार सबसे अमीर देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो सबसे जो अमीर देश हैं उसमें भारत को छठवां स्थान मिला है। तो इसका मतलब भारत विश्व का सबसे छठा अमीर देश है जिसके पास इतनी संपत्ति है, और इसमें सबसे पहला स्थान यूएसए को मिला हुआ है, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका को। दूसरा स्थान इसमें चीन को मिला है, तीसरा स्थान जापान को मिला है। भारत को इसमें छठवां स्थान मिला है। तो काफ़ी अच्छी एक सूचकांक है, रिपोर्ट है, इसको आप ध्यान रखेंगे, आ सकता है एग्जाम में। तो चौथा प्रश्न आज का है, national table tennis championship, table tennis की नेशनल चैंपियनशिप, ठीक है, तो ये किसने जीती है? तो शरत कमल, शरत कमल ने नेशनल टेबल टेनिस चैंपियनशिप का खिताब जीता है हाल ही में। तो पांचवा प्रश्न आज का है, हाल ही में शहीद दिवस कब मनाया गया? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शहीद दिवस मनाया जाता है आपका 30 जनवरी को। तो मैं आपको ये भी बता दूं कि जो शहीद दिवस है वो महात्मा गांधी के शहीद होने की याद में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो 30 जनवरी को शहीद दिवस महात्मा गांधी की याद में मनाती है, ठीक है। तो ये आपका पांचवा प्रश्न कंप्लीट हुआ। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तो देखिए छठवां प्रश्न, बैडमिंटन टूर्नामेंट इंडिया ओपन 2018, badminton tournament India open 2018 कहाँ आयोजित होगा? तो देखिए ये आपका आयोजित होगा नई दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली में बैडमिंटन टूर्नामेंट आयोजित होगा। तो आज का सातवां प्रश्न है, बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2018 किसे दिया गया? देखिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया की तरफ से मिला है। कई संस्थाएँ लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देती हैं, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया की तरफ से life time achievement award Prakash Padukone को दिया गया है। प्रकाश पादुकोण को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है, यानी जिंदगी भर की जो उपलब्धियाँ हैं उनके लिए एक बड़ा पुरस्कार मिलता है। तो आज का देखिए आठवां प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18 ये एक पुस्तक होती है जो कि कुछ इसमें रिपोर्ट दी जाती है, कुछ डेटा होता है। तो आर्थिक सर्वेक्षण सर्वेक्षण 2017-18 को आर्थिक विकास के बीच लिंग के मुद्दे को उजागर करने के लिए, ठीक है, लिंग के मुद्दे को उजागर करने के लिए संसद में किस रंग में प्रस्तुत किया गया? तो ये देखो जी आर्थिक सर्वेक्षण होता है, इसको गुलाबी रंग में, इसके जो कवर है इसका गुलाबी रंग पर वहाँ पे शो कर रहा है, गुलाबी रंग की ये पुस्तक कह सकते हैं। तो आर्थिक सर्वेक्षण एक डेटा है, सर्वेक्षण एक पुस्तक है, उसको गुलाबी कलर में पृष्ठों के साथ, कवर के साथ वहाँ पे प्रस्तुत किया गया है। और वो किस लिए किया गया है? जो पुरुष महिला के बीच जो लिंग भेद होता है उसके प्रति जागरूक करने के लिए गुलाबी कलर में ये शो किया गया है। ठीक है, तो आठवां प्रश्न आपका कंप्लीट हुआ। नवां प्रश्न आज का है, एक फरवरी से दो फरवरी के बीच, यानी कल और परसों, सुषमा स्वराज किस देश की यात्रा करेंगी? ठीक है, सुषमा स्वराज किस देश की यात्रा करेंगी? तो देखिए सुषमा स्वराज हम लोग जानते हैं कि ये विदेश मंत्री है हमारी, तो ये हाल ही में नेपाल का दौरा करने वाली हैं, काठमांडू की यात्रा करेंगी। तो कुल मिला के आपका आंसर ये होगा कि नेपाल। तो विदेश मंत्री नेपाल की यात्रा पर होंगी एक और दो फरवरी को। तो देखिए बहुत ही अच्छी बात है कि कल आप लोग आप लोगों ने बहुत ही अच्छे कमेंट किए हैं और 200 से अधिक लोगों ने कमेंट किए हैं, तो कुल मिलाकर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है कि कल आपने जो उत्तर दिया हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम जयराम ठाकुर, तो सभी लोगों ने सही आंसर दिया है। तो उम्मीद है कि इसी प्रकार से आप लोग कमेंट करते रहेंगे। तो आज का प्रश्न देखिए, प्रो कबड्डी लीग खेल से रिलेटेड क्वेश्चन है, प्रो कबड्डी लीग 2017 किसने जीती? तो अगर आपको ये क्वेश्चन आता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपको नहीं आता है तो प्लीज़ आप सर्च करके, या फिर अगर आपके जो नोट्स बने हुए हैं, पिछली वीडियोस में मैंने ये सब क्वेश्चन लिखाए हैं, जो भी आपको क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ सभी किसी न किसी वीडियो में आए हैं, लेकिन उनमें से हम वो क्वेश्चन सेलेक्ट कर रहे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आने वाली एग्जामिनेशन में उसके आने की संभावना है। तो प्लीज़ कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, जिससे कि आपके और फ्रेंड्स हैं उनको भी मदद मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।